रात में सोने के बाद अक्सर लोग दूसरी दुनिया की सेर में चले जाते हैं जिसे हम सपना कहते हैं, जो की हमारे imagination से बिलकुल अलग होता है। इसका वास्तविक जीवन से भी कोई लेना देना नहीं होता है कभी हम सपने में खुद को आसमान में उड़ते हुए देखते हैं तो कभी इधर उदर भागते हुए किसी भी सपने पर खुद का कोई वश नहीं होता लेकिन जो अपने सास्तर के अनुसार सपने में दिखाई देने वाली हर चीज का असल जिंदगी से सीधा connection होता है जो भविश्य में होने वाली चीजों का संकेत माया जा सकता है कई बार वह संकेत, शुब होते हैं तो कई बार अशुब भी होते हैं तो चलिए आज की वीडियो में हम आपको किस्मत खुलने के उन संकेतों के बारे में बताएंगे जो हमें सपने में दिखाई देते हैं इसके अलावा अगर आपको सुबह उड़ते ही नारियल के दर्शन हों तो इसे भगवान का संके समझना चाहिए। इसकार्थ होता है कि बहुत जल्द मातारक्ष्मी की आप पर कृपा होने वाली है और आपकी सारी आर्थिक समस्या दूर हो जाएगी। सौपने सास्तर के अनुसार बारिश होते समय आसमान में चमकते हुए सूरज का दिखाई देना भी काफी ज़्यादा सुब माना जाता है। इसकार्थ होता है कि आप एक कठिन परिशम का फल आपको मिलने वाला है। तो इसकार्थ होता है कि आपकी सोई हुई किसमत जागने वाली है जिस कारण आपको आर्थिक रूप से मजबूती मिलेगी। सपने में सफेद या सुनहरा साम दिखाई देना काफी ज़्यादा शुब माना जाता है जो कि मालक्षमी के आगमन का परतीक होता है। साथ ही या सपना इस बात की और भी संकेत करता है कि आपके जीवन में बुरे लोग आपसे दूर होने वाले हैं जिससे आप सकारात्म को जाएंगे और तरक्की करेंगे। साथ ही अक्सर सपने में हमें यह नजर आता है कि हम गलती से उल्टे कपड़े पहन लेते हैं जो कि हमारे अच्छा समय शुरू होने का परतीक होता है। इस कार्थ है कि बहुत जल्द भविश्य में आप हर कारे में सफन होने वाले हैं। स्वापने सास्त के अनुसार अगर सपने में आपके घर के द्वार पर सफेद गाये जोर जोर से बोले तो इसकार्थ होता है कि आपकी घर में नए मेहमान आने वाले हैं स्वापने सास्त के अनुसार सपने में अगर आप कहीं जाते समय मार्ग में कचुआ देखें तो इसका आर्थ है कि आपकी समस्याएं जल्द ही दूर होने वाली है आपको जानकरी कैसी लगी अपने विचारे में कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं